हेलो गुड इवनिंग दोस्तों, बारह दिसंबर दो हज़ार अठारह की डेली प्रीलिम्स एमसीक्यू सीरीज में आपका स्वागत है। चलते हैं आज के क्वेश्चंस की तरफ। आज का जो पहला क्वेश्चन है वो बेसिकली है, देखते हैं क्या क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन ये है कि निम्नलिखित में से कौन सा परागकणों के लिए खतरा बन गया है। पहला ऑप्शन है कीट कीटनाशक, दूसरा है कि क्लाइमेट चेंज, तीसरा है यहाँ पे मोनोकल्चर कल्टीवेशन और चौथा है यहाँ पे आवास गिरावट या हैबिटेट डिग्रेडेशन। तो आपको बताना है कि इनमें से कौन सा ऐसा रीजन है जिसकी वजह से जो परागकण होते हैं वो बेसिकली इफेक्ट है वो हो रहे हैं या फिर उनके लिए खतरा मंडराता जा रहा है। तो देखो बेसिकली जो परागकण होते हैं, जो फूल के ऊपर जो एक्चुअली काउ फूल के टाइप में आपको पता है परागकण होते हैं, उनको खतरा बेसिकली कीटनाशकों से भी है, जलवायु परिवर्तन से भी हो रहा है, मोनोकल्चर खेती से भी हो रहा है और हैबिटेट डिग्रेडेशन से भी हो रहा है। तो इसके चारों के चारों ऑप्शन है वो यहाँ पे हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है ग्लोबल टाइगर फॉर्म के बारे में। पहला स्टेटमेंट ये है कि ग्लोबल टाइगर फॉर्म है वो एक इंटरनेशनल गैर सरकारी निकाय है। ध्यान रखना कि अंतर्राष्ट्रीय गैर सरकारी निकाय है जो कि टाइगर कंजर्वेशन के लिए काम करता है। सेकंड स्टेटमेंट यह है कि इस संगठन का सेक्रेटेरिएट न्यू दिल्ली में स्थित है। तीसरा स्टेटमेंट यह है कि ग्लोबल टाइगर फॉर्म है वो नाइनटीन नाइंटी थ्री में फॉर्म है वो किया गया था। अब आपको बताना है कि इनमें से कौन सा स्टेटमेंट सही है। तो देखो ग्लोबल टाइगर फॉर्म के बारे में हमने आज से तीन चार दिन पहले ही डिस्कस किया था। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। आप एक को बता दूं, सेकंड स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, थर्ड भी बिल्कुल सही है, पहला स्टेटमेंट गलत है। क्यों? क्योंकि है एक नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन नहीं है, ये आपको यहाँ पे ध्यान रखना कि नॉन गवर्नमेंटल। तो ये इसलिए यहाँ पे हम बात करें तो पहला स्टेटमेंट गलत हो जाता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है उसमें तीन स्टेटमेंट दिया गए हैं, आपको बताना कि कौन सा सही है। पहला स्टेटमेंट ये है कि केनाइन डिस्पेंसर वायरस एक वायरल डिजीज है जो कि जानवरों में गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल, श्वसन और केंद्रीय तंत्रिका तंत्र को इफेक्ट है वो करती है या फिर सेंट्रल नर्वस सिस्टम को इफेक्ट है वो करती है। दूसरा स्टेटमेंट यह है कि हाल ही में सी डी वी ने गिर अभ्यारण्य के ऐसे क्षेत्रों पर हमला है वो किया। तीसरा स्टेटमेंट यह है कि एशियाटिक लॉयन है वो वल्नरेबल लिस्ट में आते हैं। तो देखो काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, आपको इसके बारे में कमेंट बॉक्स में बताना है कि कौन सा स्टेटमेंट सही है और कौन सा गलत है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन हम बात करें तो वो है consider the following statement about Lonar lake. तो लोनार लेक के बारे में स्टेटमेंट दिया गया है, कौन सा सही नहीं है। देखो यहाँ पे पूछा गया है इसने not correct, मतलब जो स्टेटमेंट गलत है वो बताना है। पहला ऑप्शन है यहाँ पे कि यह पृथ्वी में कहीं, सॉरी एक सेकेंड, यह पृथ्वी पर कहीं भी बेसाल्टिक चट्टान में एकमात्र ज्ञात हाइपरवेग प्रभाव क्रेटर है।
दूसरा स्टेटमेंट यह है कि यह महाराष्ट्र में स्थित है। ऑप्शन है ए है सही है, बी सही है, ए बी दोनों सही है और चौथा ऑप्शन है कि नन ऑफ these. तो देखो हम बात करेंगे तो दोनों के दोनों स्टेटमेंट सही हैं, इसलिए इसका ऑप्शन हो जाएगा डी नन ऑफ these, क्योंकि इसने गलत पूछा है हमें। देखो बेसिकली बहुत टाइम पहले की बात है जब क्या हुआ था, एक जो एस्टेरॉयड था वो हमारी अर्थ पे आके गिरा था और उसकी वजह से बेसाल्टिक रॉक से एक खड्डा बना, क्रेटर बना था और वो महाराष्ट्र में लोनार लेक के नाम से जाना जाता है। तो ये हमें ध्यान रखना कि वर्ल्ड में एकमात्र ऐसी लेक है जो कि इस तरीके से बनी हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है कि सी ए टी एस के बारे में निम्नलिखित स्टेटमेंटों पर विचार कीजिए। पहला स्टेटमेंट यह है कि यह लक्षित प्रजातियों के प्रभावी प्रबंधन के लिए एक न्यून मानक न्यून मानक निर्धारित करने के लिए संरक्षित क्षेत्रों में इस मानकों के मूल्यांकन को प्रोत्साहित करने के लिए नया कंजर्वेशन सिस्टम है। दूसरा स्टेटमेंट यह है कि पहली प्रजाति विशिष्ट सी ए मान भाग के लिए, मतलब जो टाइगर कंजर्वेशन है उसके लिए बेसिकली स्टैंडर्ड्स है वो बनाए गए हैं। तीसरा स्टेटमेंट यह है कि टाइगर कंजर्वेशन क्षेत्रों में केवल तेरह परसेंट ही C A T S standard के फुलफिल है वो हो रहे हैं। आपको बताना कि कौन सा स्टेटमेंट सही है। तो देखो मैं आपको यहाँ पे बताऊं, सी ए टी एस जो स्टैंडर्ड है वो बेसिकली तीनों के तीनों स्टेटमेंट यहाँ पे सही है। C A T S basically tiger conservation के लिए स्टैंडर्ड है वो बनाए गए हैं टाइगर और टाइगर की सब पांच सब स्पीशीज होती हैं उनके लिए। तो अभी रिसेंटली इसका सर्वे सामने आया था तो, तो पता चला था कि ऑल ओवर वर्ल्ड में तेरह परसेंट ही ऐसे एरियाज हैं या ऐसी नेशनल पार्क हैं जहां पे basically C A T S standard को फुल फॉलो है वो किया जा रहा है, बाकी जगह टाइगर कंजर्वेशन पे C A T S standard को फॉलो नहीं किया जा रहा। तो पहला स्टेटमेंट भी सही है, दूसरा भी सही है और तीसरा भी सही है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है यूनेस्को के विश्व नेटवर्क ऑफ बायोस्फीयर रिजर्व में निम्नलिखित में से कौन सा बायोस्फीयर रिजर्व शामिल है। मतलब यूनेस्को के world network of biosphere reserve में कौन सा शामिल है वो आपको बताना है। तो देखो आपको पता है कि नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व वो शामिल है, कंचनजंगा बायोस्फीयर रिजर्व भी शामिल है, अगस्त्यमलाई बायोस्फीयर रिजर्व भी शामिल है और यहाँ पे कोल्ड डेजर्ट बायोस्फीयर रिजर्व शामिल नहीं है। तो चौथा यहाँ पे गलत हो जाएगा और ए बी सी या फर्स्ट सेकंड थर्ड यहाँ पे सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है G S L V mark three के बारे में। पहला स्टेटमेंट ये है कि G S L V mark three एक चरण का भारी सॉरी चार चरण का भारी लिफ्ट रॉकेट है। ध्यान रखना इसमें क्या लिखा है, four stage heavy lift rocket, मतलब इसमें चार स्टेज के रॉकेट इंजन को यूज किया गया है। दूसरा स्टेटमेंट यह है कि पहली उड़ान में दो हज़ार चौदह में बेसिकली इसका परीक्षण है वो किया गया था। और दूसरा तीसरी तीसरा स्टेटमेंट यह है कि यह जियोसिंक्रोनस ट्रांसफर ऑर्बिट में दस हज़ार किलो तक के उपग्रह को ले जा सकता है। चौथा स्टेटमेंट यह है कि इसे दो हज़ार उन्नीस में भारत के दूसरे चंद्रयान मिशन टू और दो हज़ार बाईस में भारत की पहली मानव अंतरिक्ष उड़ान के लिए लॉन्च व्हीकल के तौर पर यूज है वो किया जाएगा।
आपको ये बताना है कि कौन सा स्टेटमेंट यहाँ पे सही है। देखो आपको पता है कि मंगलयान में इसका यूज है वो किया जाना है G S L V mark three का, तो चौथा ऑप्शन भी सही है। बात करें हम यहाँ पे सेकंड स्टेटमेंट की, तो सेकंड स्टेटमेंट भी बिल्कुल सही है कि दो हज़ार चौदह के अंदर बेसिकली जो एटमॉस्फेरिक री एंट्री एक्सपेरिमेंट किया गया था, केयर एक्सपेरिमेंट, जिसमें क्या होता है कि अगर कोई स्पेस क्राफ्ट है वो स्पेस में जाता है और फिर वापस आता है अर्थ पे, तो उसकी री एंट्री की बेसिकली इसका चेक है, मॉडल है वो किया गया था। तो सेकंड स्टेटमेंट भी सही है, फोर्थ स्टेटमेंट भी सही है। अब हम बात करते हैं पहले और तीसरे स्टेटमेंट की कि ये गलत क्यों है। देखो G S L V mark three है वो बेसिकली तीन स्टेज है इसमें, ना कि चार, तो ऑब्वियसली पहला स्टेटमेंट यहाँ पे गलत होता है। नेक्स्ट चलते हैं तीसरे स्टेटमेंट पे। तीसरा स्टेटमेंट क्या कह रहा है कि जियो सिंक्रोनस ट्रांसफर ऑर्बिट में दस हज़ार किलो तक का उपग्रह ले जा सकते हैं। तो आपको बता दूं कि यह जो लोअर अर्थ ऑर्बिट है उसमें तो लेके जा सकता है दस हज़ार किलो तक का, और जो उसके बाद में जियो सिंक्रोनस ऑर्बिट है उसमें लेके जा सकता है चार हज़ार किलोग्राम तक का। तो इसका मतलब ये स्टेटमेंट गलत है। तो इस तरीके से फर्स्ट और थर्ड से सॉरी फर्स्ट और थर्ड गलत हो गए, सेकंड और फोर्थ यहाँ पे सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है कि अभी रिसेंटली तीन वर्ड न्यूज में थे, एक तो है श्वास एस डब्ल्यू ए एस, दूसरा है सफल और तीसरा है स्टार। तो ये क्या है आपको ये बताना है, काफी इंपॉर्टेंट है। देखो पहला ऑप्शन आपके सामने है कि वायु प्रदूषण को नियंत्रण करने के लिए उपकरण, दूसरा स्टेटमेंट यह है कि स्वदेशी विकसित टॉर्पीडो, तीसरा स्टेटमेंट है ग्रीन पटाखे या ग्रीन क्रैकर्स, और चौथा स्टेटमेंट है इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों को रेट के लिए पहले इलेक्ट्रॉनिक्स उपकरण की रेटिंग सिस्टम। आपको बताना है कि इनमें से कौन सा सही है। तो देखो बेसिकली हमने दिवाली के टाइम पे पढ़े थे काफ़ी आर्टिकल कि जो ग्रीन पटाखे सुप्रीम कोर्ट के द्वारा ऑर्डर के बाद जिनको जारी किया गया था उनमें बेसिकली इनवर्ट्स का यूज है वो हुआ था। तो यहाँ पे इसका ऑप्शन है वो तीसरा हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है बेसिकली यहाँ पे कोआल के बारे में। तो आपको बताना है कि कोआला के बारे में स्टेटमेंट दिया गया है, कौन सा सही है और कौन सा गलत है। तो ये क्वेश्चन आपके लिए होमवर्क है। पहला स्टेटमेंट यहाँ पे दिया गया कि कोआला है वो पूर्वी ऑस्ट्रेलिया के नीलगिरी क्षेत्रों में या नीलगिरी जंगलों में पाए जाते हैं। दूसरा स्टेटमेंट यह है कि यह ऑस्ट्रेलिया के लिए एक अर्बेरियल मांसाहारी मसिपेल मूल है। तीसरा स्टेटमेंट यह है कि यह आई you C N की वुनरेबल लिस्ट में शामिल है। और चौथा यह है कि कोआलास है वो पेड़ पौधों की पत्तियों से खाकर बेसिकली पानी की पूर्ति है वो करते हैं, नॉर्मली पानी नहीं पीते हैं। तो आपको बताना है कि इनमें से कौन सा स्टेटमेंट सही है। देखो अभी ये जो वर्ड है ये न्यूज़ में भी था कोआला के बारे में, तो आपको ये ऑप्शन इसके ऑप्शन है वो कमेंट बॉक्स में बताने हैं। ये थी आज की हमारी डिस्कशन। तो फिलहाल की डिस्कशन में इतना ही। तो thank you thank you very much for discussion.